मोवी स्टार्ट हुते ही हमें बाब और बेटा दिखाया जाता है जो उसवक्त बोट में बैटे होते हैं और एलिगेटर्स पकड़ रहे होते हैं उनमें इसे बेटा टॉलेट करने किनारे पर जाता है और जब वो वापिस आता है तो वो देखता है कि किसी ने बड़ी बिर्य पहमी से उसकी फादर को मार डाला है लेकिन इससे पहले कि वो कुछ सोच समझ पाता कुछ कर पाता कोई पीछे से आकर सिर्फ हातों से ही उसकी दो टुकड़े कर देता है इसके बाद हमें दिखाया जाता है बैंड जो अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ एक फेस्टिवल में आ हादा रही थी वहां पर उसने किसी से हांटिड्स होप टूर के बारे में सुना था और वहां पर जाने का प्लैन बनाता है और उसकी बाकी फ्रेंड्स में मारकस जो ना चाहते हुए भी उसके साथ जाने के लिए एगरी हो जाता है वह दोनों उस शोप पर जाते हैं जहां पर ये टूर्स करवाये जाते थे वहां का ऑनर उन्हें बताता है कि अब वो टूर नहीं करवाये जाते इसकी वज़ाई ये है कि वहां जाना अलावड नहीं है लेकिन वो उन्हें दूसरी शॉप का एड्रेस बता देता है जो ये टूर अभी भी करवा रही थे एड्रेस लीनुद लेने के बाद वह दो नो उस चौक पर जाते हैं और वहां वह एक लड़का एंड्रियो से मिलते हैं जो ये तूर करवाता था और वहीं पर दो मौडल भी होती हैं वह दोनुद डारेक्टर के साथ पर जा रही थी पिकट्स लेने की बाद वह दोनों टूर बस में ज जाने ही लगता है कि कुछ दूर पर एक आदमी उन्हें चिला चिला कर वहां जाने से मना करता है लेकिन वो लोग उसे पागल समझ कर इग्नोर कर देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं एंड्रियो उन्हें उस सौंप का टूर करवा रहा था और क्यूंकि वो एक हांटे टूर तो वो साथ साथ उन्हें दराने की भी कोशिश कर रहा था सौंप के किनारे उन्हें एक घर दिखाई देता है एंड्रियो ने बताता है कि ये घर यहां के अर्वन लेजेंड रिक्तर क्रावली का है वो बताता है कि क्रावली बहुत ही ज्यादा बदसूरत था जिसकी पूश्टर जाने के बार उनकी बोर काफी बड़े-बड़े पत्तरों में ऱ्रश जाती है कि और बारशाना शूर्व हो जाती है और उन लोगों की इतनी कोशिश करने की बावजूत भी बोर्टं वह से नहीं हिलती और कुछ करता तब मेरी बैट एक गन निकालती है और उससे उस एलिगेटर को शूट कर देती है फिर वो एक एक करके किनारे तक पहुंच जाते हैं क्योंकि वो लोग उस मुसीबत में बुरी तरह फस चुके थे इसलिए वो एंड्रियो से इस बात का जवाब मांगते हैं और यहां पर वो एक्सपोज हो जाता है वो बताता है कि वो कोई टूर नहीं करवाता बलके कुछ पैसों की वज़ा से उसके भाई ने ही उससे यहां बेजा है और यह उसका दूसरा टूर है वो यह भी कहता है कि पहला टूर तो बहुत अच्छा रहा लेकिन दूसरा टूर यह था जिसम और वो घर वापिस नहीं आए तो वो उन्हें यार डूड़ने आई है और वो दोनों वही थे जिने किसी ने बड़ी बेरहमी से मार डाला था वो कहते हैं कि जितनी जंदी हो सके हमें यहां से निकलना चाहिए वरना हम सभी मारे जाएंगे लेकिन कोई भी उसकी एक नहीं सु पाकर घर में ही रखते थे वो उसका एकलोता बच्चा था तब ही वो उससे बदसूरत होने की वज़र से भी प्यार करता था बाकी बच्चे विक्टर को काफी डराते थे और उसका मजाग भी बनाते थे और यही बज़ा थी वो दोनों सिटी से दूर इस जंगल में रहा कर और एक दिन हैलोवीन की राज जब विक्टर का फादर घर नहीं था तब कुछ बच्चे उसके घर जाकर बाहिर से उसको काफी परिशान कर रहे होते हैं वो बच्चे पटाखे जलाकर घर के अंदर फैंक रहे थे ताके डर कर विक्टर बाहिर आ जाए लेकिन उन पटाखो दोर को ओपन करने की बहुत कोशिश करते हैं लेकिन इसका कोई भी फाइदा नहीं होता और तब उसके फादर एक हैचेट लेकर उस दर्वाजे को तोड़ने लगते हैं लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि दर्वाजे की दूसरी साइट पर विक्टर खड़ा हुआ है एक दिन वो भी मर गए और बस उसी ही दिन से विक्टर क्रावली अपने फादर को उस जंगल में ढूलता है और इस बीच जो भी उसके रास्ते में आता है वो उसे मार डालता है ये पूरी कहानी सुलनेने के बात भी कोई भी उसकी बात पर बिलीफ नहीं कर रहा था बलकि को ये कह रहे थे कि हम विक्टर क्रावली के घर को बहुत पीछे चोड़ाए हैं तब मेरीबैत कहती है कि वो क्रावली का असले घर नहीं था और वो उन्हें उसका असले घर दिखाती है जो कि बिल्कुल उनके सामने था और रोड तक पहुँचने के लिए उन्हें क्रावल निकल कर घर से själva ah Jr से बुरी तरहमार मार कर जिंके दो कुक्ड़े कर दीता है और तभी SH Mayo वहां से भागने की कोशिष करती है लेकिनि विक्तोर प्रावुली उससे भी पकड़ कर बुरी तक माद देता है और ये सीन काफी डिस्टर्बिंग है उसे देखकर बाके सब तो भाग जाते हैं लेकिन मेरी बहत उसे शूट करने लगती है और जैसे ही विक्टर क्राउली उसकी तरफ बढ़ता है वो उस पर गोली चला कर उसे नीचे गिरा देती है और वो भी वहाँ से भाग जात उदर दूसरी तरफ वो सब वहां से निकलने की कोशिश कर रहे थे लिकिन घूम फिरकर वो फिर से उस घर के सामने आकर खड़े हो जाते हैं तब मैरी बैट कुछ हतियार डोनने उस घर में जाती है और उसके साथ बैन भी जाता है और वहीं पर मैरी बैट को उसके फादर जानवर का चोटा सा बच्चा होता है और तब वो बेफिकर हो जाते हैं तब भी विक्टर क्रावली वहां आकर मॉडल जैना को पकड़ लेता है और वो बैल्ट सेंडर मशीन को उसके मूँपर चला देता है उसे देखकर मैरी बैट का बहुत खुन खोलता है वो अपने दराक तरीके से उसकी भी मौत हो जाती है जैना में अभी थोड़ी बहुत सांसें बाकी थी लेकिन विक्टर क्रावली उसे मजीद जिन्दा रहने का कोई मौका नहीं देता और वो उसे भी बहुत बुरे तरीके से मार डालता है अब तक उन सबको पता चल चुका था कि वो को सब उसके घर की तरफ बढ़ते हैं वाहिर मारकस और मेरी बैट विक्टर क्रावली का दिहान बटाने की कोशिश करते हैं और इसी दुरान बैन वहां पर फ्यूल ढूंडता है और दूसरी तरफ मौडल मिस्ट्री वाहिर पहरा दे रही होती है बैन को एक कैन में फ्यूल तो मिल जाता है लेकिन तब ही मिस्ट्री की बोडी के पार्स उस पर आकर गिरते हैं और तब वो देखता है कि क्रावली भी उसके सामने आ चुका है क्रावली अभी उस पर हमला करने ही वाला था लेकिन मेरी बैट पीछे से आकर उसे मारते हुए पकड़ लेती है और इसी यही के भी बारिष Чो जाती है। और बारिष की वजह से सारी आग भूढ़ जाती है। यह देख कर वो लोग अब पना जाम जान चुके थी और वह वहां से भाग जाते हैं और भागते भागते वहुय कबृस्तान तक पहुंच जाते हैं उन्हें कबरिस्तान का गेट मिल जाता है लेकिन बदकिस्मिती से सामने से क्रावली आ जाता है वो लोग जान बचा कर वहां से भागने लगते हैं लेकिन क्रावली मारकस को पकड़ लेता है और उसे बुरी तहां जकड के उसके जिसन की एक-एक हड़ी त तरफ फैंकता है जो सीधा जाकर बैन के पाउं में लग जाता है और अब वो लोग अपनी मौत की बिलकुल सामने थे क्रावली भाग कर उन लोगों की तरफ बढ़ रहा होता है लेकिन यहां पर बैन एक समझदारी करता है वो सरिया निकालने की बजाए विक्टर क्रावली की तरफ मौर देता है और वो सीधा जाकर उसके अंदर घुच जाता है वो दोनों वहांसे निकल कर आगे बढ़ते हैं तब मेरी बेन को उसकी फादर की बोट मिल जाती है वो दोनों बोर्ट में बैटकर वहांसे निकल जाते है और यहां पर ऐसा लगताoj है जैसे वो लोगरो क्रावली से बच गए हैं लेकिन हकीकत में ऐसा कुछ नहीं है वो दोनों बड़े अराम स्कून से वहां से निकल रहे होते हैं तभी विक्टर क्रावली मेरी बैट को पानी में खेंच लेता है वो किसी तरहां खुद को चुडा लेती है और तभी उसे पानी में बैन का हाथ न मूवी एंड हो जाती है